दोस्तों, जब भी हम UPSC की तैयारी की शुरुआत करना चाहते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत से प्रश्न होते हैं। तैयारी की शुरुआत करने का सही तरीका क्या होगा? मुझे पहले क्या करना चाहिए? मुझे स्टैंडर्ड बुक्स पढ़नी चाहिए, नोट्स बनाने चाहिए, या मुझे कोई ऐसा तरीका ढूंढना होगा जिससे मैं कम समय में तैयारी कर सकूं? और कई बार दिमाग बहुत भ्रमित होता है। मैं आपका गाइड ओजांक आज इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं IAS की तैयारी करने का सटीक और सबसे सही तरीका। दोस्तों, UPSC का जो पाठ्यक्रम है, जो सिलेबस है, वही उसकी तैयारी का आधार देता है। ये बहुत ही अलग है। सबसे बड़ी गलती स्टूडेंट से ये होती है कि वो अपनी ग्रेजुएशन की मानसिकता के साथ ही UPSC की प्रिपरेशन करने चले आते हैं। जैसे ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम में मैं पिछले कुछ सालों के पेपर लगा लूँगा तो मैं पासिंग मार्क पा जाऊँगा, कुछ इंपॉर्टेंट पढ़ लूँगा तो पासिंग मार्क पा जाऊँगा। सिलेबस से ही सब कुछ आ जाता है, सीधे सीधे क्या है क्यों है, और मैं वहाँ उसे पा जाऊँगा। और आराम से अगर मैंने दो कॉपियाँ भर दी, तीन कॉपियाँ भर दी, तो निश्चित रूप से मेरा तो हर हालत में मुझे पासिंग मार्क मिल जाएंगे और मैं अपना ग्रेजुएशन पास कर लूँगा। पर ये सब कुछ UPSC में नहीं चलता। UPSC में ना तो प्रीवियस ईयर पेपर बहुत ज़्यादा काम आते हैं, ना ही वो रिपीट होते हैं एग्ज़ाम में, ना ही कोई इसका बहुत सीमित सिलेबस है, और ना ही इसमें कुछ ऐसे सेगमेंट्स होते हैं जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट पढ़ लिया जाए और आप पास कर जाओ। ये देश का सबसे महत्वपूर्ण एग्ज़ाम है जिसमें लाखों की संख्या में स्टूडेंट बैठते हैं और उनकी आंखों में वही सपने होते हैं देश की सबसे प्रतिष्ठित परीक्षा को क्रैक करने का। तो निश्चित रूप से ये सबसे गला काट प्रतियोगिता है जहां एक एक मार्क्स का वैल्यू बहुत ज़्यादा है। तो आइए मैं आपसे बात करता हूं, अगर आप बिगिनर हैं, तैयारी को सही तरीके से करना चाहते हैं तो शुरुआत करने का सही तरीका क्या है। शुरुआत करने का सही तरीका है सिलेबस। जी हाँ, ये सिलेबस हमारे यूनिवर्सिटी के सिलेबस से बिल्कुल अलग होता है। UPSC अपने सिलेबस के माध्यम से बहुत कुछ कहने का प्रयास करता है। जैसे आप जीएस की बात करें, मुख्य परीक्षा की, तो आज की डेट में जो सबसे बड़ा सिलेबस है वो सामान्य अध्ययन के चारों पेपर का है, वन, टू, थ्री एंड फोर। ये ढाई सौ मार्क्स का एक पेपर यानी हज़ार मार्क्स का जीएस का सेगमेंट हो जाता है। पेपर वन, टू, थ्री एंड फोर। जब हम पेपर वन की बात करते हैं तो इतिहास, भूगोल और जो सामाजिक मुद्दे हैं वो इसका पार्ट होते हैं, बट ये आम भाषा में कही जाने वाली चीज़ें होती हैं। जैसे UPSC के सिलेबस की बहुत खास बात है कि UPSC का सिलेबस के अंदर इस्तेमाल किए जाने वाला एक एक शब्द अपने अंदर ढेर सारे कॉन्सेप्ट को समेटे होता है। कई बार सिलेबस के बारे में हमें ये लगता है कि जो छपा हुआ है स्टूडेंट उसको अपने साथ रखता है और एक दो बार उसको पढ़ लेता है और उसको लगता है कि शायद वो सिलेबस के बारे में जानता है, पर ऐसा नहीं होता।
ऐसा इस वजह से है क्योंकि UPSC का सिलेबस कई बार कई मुद्दों के साथ अंतर्विषयक लिंकिंग करके रखता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे बात करता हूँ, जीएस पेपर वन में एक सेगमेंट है अर्बनाइजेशन यानी शहरीकरण। अब शहरीकरण आपको पेपर वन में है, लेकिन जो UPSC ने क्वेश्चन पूछा वो जीएस पेपर तीन में पूछा इसके बारे में, जहां पर अर्थव्यवस्था से संबंधित मुद्दे हैं। यानी स्टूडेंट को ये पता होना चाहिए कि सिलेबस की जो इंटरलिंकिंग होती है वो बहुत ज़रूरी होती है, उसके आयाम बहुत ज़रूरी होते हैं। शहरीकरण एक अवधारणा है पेपर वन में, लेकिन उसका जो एप्लीकेशन है वो इकोनॉमी के साथ जुड़ा हुआ है। आज हमारे जो अर्बन सेंटर हैं वो इकोनॉमिक ग्रोथ सेंटर हैं, साथ ही साथ वो तमाम तरह की दिक्कतों से भी प्रभावित हैं। तो आपको वहाँ पर जवाब पेपर वन के हिसाब से ना देकर पेपर तीन के हिसाब से देना है। इसका सीधा सा मतलब है कि UPSC के सिलेबस की डेप्थ को जानना बहुत ज़रूरी होता है। पहले चरण में आपको सिलेबस के अंदर छुपे हुए तथ्यों को समझना पड़ेगा। जैसे सिलेबस में एक शब्द है अतिवाद बनाम विकास, यानी डेवलपमेंट वर्सेस एक्सट्रीमिज्म। अब अतिवाद किसे कहते हैं, अतिवाद के क्या-क्या चेहरे हैं, आप अतिवाद के बारे में क्या सोचते हो, नक्सलवाद क्या अतिवाद है, नॉर्थ ईस्ट में जो होने वाला उपद्रव है क्या वो अतिवाद है, क्या लोगों का सड़कों पर उतरकर आगजनी करना वो अतिवाद है, अतिवाद और आतंकवाद के बीच में कितना महीन फर्क होता है, इन चीज़ों की एक गहरी समझ आपके साथ होनी चाहिए। अदरवाइज शायद इस नाम से ना तो न्यूज़पेपर में कुछ दिया हुआ है ना आपकी किताबों में कुछ दिया हुआ है। जब तक तुम इसके फ्रैक्शंस तोड़ना नहीं सीखोगे, इसकी डेप्थ में जाकर इसके आप कई खंड नहीं करना सीखोगे, तब तक आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण अवधारणा होती है। सिलेबस के दूसरे हिस्से में जो सबसे ज़रूरी होता है वो होता है उसको अन्य हिस्सों के साथ जोड़ देना। जैसे अभी मैंने एग्जाम्पल लिया शहरीकरण का, तो शहरीकरण है तो आपका पेपर वन का हिस्सा है, लेकिन आप पेपर तीन में जाते हैं और आप आपदाओं के विषय में बात करते हैं। अब पेपर तीन में आपदा है, पेपर एक में शहरीकरण है, और चेन्नई की जब बाढ़ आई तो ये बात आई कि आज हमारे शहर जो हैं वो बहुत बुरी तरीके से प्राकृतिक आपदाओं का शिकार हो रहे हैं और अब प्राकृतिक आपदाएं मानवजनित आपदाओं में कन्वर्ट हो रही हैं, उसमें जो है वो मैन मेड डिजास्टर में जो चेंज हो रही हैं। इसका सीधा सा मतलब है कि अब हमारे शहर जो हैं वो इस तरह की आपदाओं के लिए बहुत संवेदनशील होते चले जा रहे हैं। और आप जैसा देख रहे हैं कि कोरोना के ही कहर में अगर आप देखें तो जहाँ-जहाँ सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल फ्लाइट्स उतरती हैं, लोग वहाँ उतर रहे हैं, वहीं पर विदेशों से आए हुए जो नागरिक हैं जो कोरोना संक्रमित थे, उन्होंने ही सबसे पहले प्रसार को वहाँ केंद्र बनाया। ये बात गांव में बहुत बाद में पहुंच रही है या गांव तक जो है अभी उसकी मात्रा नहीं है जितनी जो अर्बन सेंटर्स हैं, जो फॉरेन के जो लोग हैं जहां पर वो आए। जैसे आपने देखा बहुत ज़्यादा केसेस केरला में, क्योंकि केरला के बहुत ज़्यादा जनसंख्या विदेशों में रहती है। इसी तरह महाराष्ट्र में जहाँ पर जो है वो इकोनॉमिक हब है, इसी तरह पंजाब के लोग जो कनाडा में बहुत ज़्यादा हैं वो अपने साथ उस वायरस को यहाँ पर लेकर आते हैं और यहाँ पे लोग इन्फेक्टेड होते हैं।
यानी जो अर्बनाइजेशन का टॉपिक है वो डिजास्टर मैनेजमेंट के साथ भी जुड़ा हुआ है। अब ये जो जोड़ने की कला है और इसको इंटरलिंक करने की कला है, ये UPSC की सबसे महत्वपूर्ण कलाओं में से एक मानी जाती है। जिस स्टूडेंट को अपने सिलेबस, उसके सभी खंडों, उसको इंटरलिंक करने की क्षमताओं का पूरा पता होता है, यकीन मानिए कि तैयारी का आधा हिस्सा उसका पहले ही पूरा हो जाता है। वो अपने दिमाग को एक चुंबक के रूप में कन्वर्ट कर पाता है। उसको पता होता है कि इस अखबार में दी गई पचास न्यूज़ में से मेरे काम की वो पांच न्यूज़ क्या है जो मेरे सिलेबस का हिस्सा है। उसको पता होता है कि मोटी मोटी किताबें, चाहे वो बिपिन चंद्रा हो, लक्ष्मीकांत हो या कुछ और हो, उसमें से मुझे कितने हिस्से को पढ़ना है और उसको कैसे पढ़ना है। यानी अगर आप तैयारी की शुरुआत करने जा रहे हैं तो तैयारी की शुरुआत के महत्वपूर्ण चरणों में से जो पहला चरण है वो है आपके सिलेबस की कमांड होना। पर सवाल ये है कि जब एक विद्यार्थी के रूप में, आप बिगिनर के रूप में उस सिलेबस को आप देखते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहता हूं, जब आप प्री का इकोनॉमिक्स का सिलेबस देखते हैं तो उसमें सिर्फ एक लाइन लिखी हुई है, भारत का आर्थिक विकास, यानी कि economic develop economic and social development of India. अब दो शब्दों में ये आपसे सत्रह अट्ठारह क्वेश्चन डिमांड कर लेते हैं। समाज क्या है, समाज के अंदर आर्थिक विकास के कितने पहलू हैं, अर्थव्यवस्था और समाज आपस में कैसे जुड़े हुए हैं, अर्थव्यवस्था का नजरिया क्या है समाज के प्रति और समाज का नजरिया क्या है अर्थव्यवस्था के प्रति, ये दोनों एक दूसरे को कैसे जो है आगे लेकर जा सकते हैं। अब इसका एप्लीकेबल पार्ट क्या हो सकता है। अब जब समाज में आता हूं तो मुझे गरीब लोग भी दिखाई पड़ते हैं, वृद्ध, महिलाएं, बच्चे, दिव्यांग, इनके मुझे अलग अलग जो है, इनके लिए अलग अलग ज़रूरतें पूरी करने के लिए मुझे अलग अलग इकोनॉमिक सेगमेंट्स लाने पड़ेंगे। अब आप देखिए कि कैसे सिलेबस एक पॉइंट से निकलते हुए फैलता चला जाता है, आपस में जो है वो इनका विस्तार होता है। ये जो सेगमेंट होते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। आपको ये कला सीखनी पड़ेगी और ये कला सीखने के लिए एक कम से कम एक टीचर की आवश्यकता पड़ती है, जहां वो बहुत गहराई से जाकर आपको क्वेश्चंस के माध्यम से, आपको UPSC के जो ओरिएंटेशन है उसके माध्यम से आपको ये बात समझा सके, आपके दिमाग में ये बात डाल सके कि सिलेबस एनालिसिस क्या होता है और सिलेबस और आप किताबों को कैसे जोड़ सकते हो, सिलेबस और न्यूज़पेपर को कैसे जोड़ सकते हो, दिए गए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन पर अपनी जो पकड़ है वो कैसे बना सकते हो। इसी श्रृंखला में हमने शुरुआत की है सिलेबस एनालिसिस की। आप इस वीडियो के नीचे दिए गए एनी टाइम लर्निंग ऐप को डाउनलोड करें। शशांक सर ने जीएस पेपर वन, टू और थ्री इसका बहुत ही विहंगम जो है वो एनालिसिस किया है, जो सभी बिगनर्स के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ उसका जो एक डिटेल पीडीएफ है वो भी आपको यहाँ मिलेगा, ताकि आप उसे डाउनलोड करें और समझ सकें कि बेसिकली क्या चीज़ें हैं जो आपको बहुत ज़्यादा प्रभावित कर सकती हैं, आप इसके जो है वो सब टॉपिक्स कैसे पढ़ सकते हैं।
जीएस पेपर फोर की बात रही तो वो लॉकडाउन के बाद इस बीच में आपको एनालिसिस के रूप में रहेगा अगर आप इस आप इस ऐप के साथ जुड़े रहे। दोस्तों, तैयारी का जो दूसरा चरण होता है वो भी मैं आपसे अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा। तब तक आप इस सिलेबस एनालिसिस को एंजॉय करें। घंटों का ये लेक्चर बहुत ही विहंगम, बहुत ही मेहनत के साथ और पूरी प्रेजेंटेशन के साथ आपको ये समझाया गया है। और जो सिलेबस के टॉपिक्स दिए गए हैं, जो सर ने उसमें क्वेश्चन कराए हैं, उनका उत्तर लिखने का भी प्रयास करें। साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहें, ओजांक IAS एकेडमी। यहाँ पर आज ओजांक IAS एकेडमी के सभी टीचर्स इस लॉकडाउन में भी निरंतर अपने द्वारा बनाए गए जो नोट्स हैं, पीडीएफ हैं, क्वेश्चन हैं, हिंदी और इंग्लिश में लगातार आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ये वो महत्वपूर्ण दस्तावेज है जो आपको घर बैठे भी पढ़ने में बहुत मदद करेगा। जैसे रेगुलर करंट अफेयर्स का एक टॉपिक दिया जाना, दस दस क्वेश्चन का टेस्ट दिया जाना, ये सब कुछ यहाँ पर शेयर हो रहा है दोस्तों। आप भी इसका हिस्सा बने और महत्वपूर्ण तरीके से अपनी तैयारी को आगे लेकर जाएं। इस वीडियो के नीचे ही मेरे टेलीग्राम का भी लिंक शेयर किया जा रहा है, आप उसका हिस्सा बन सकते हैं और जो हम लोग इनोवेशन कर रहे हैं, जो आपकी मदद करने का प्रयास कर रहे हैं, उसका हिस्सा बन सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं अगले वीडियो में मैं इसके द्वितीय चरण के बारे में बहुत ही विस्तार से बात करने जा रहा हूं कि तैयारी का दूसरा सेगमेंट क्या होगा, और मैं यकीन करता हूं कि आप सिलेबस एनालिसिस के बाद अपने आप को बहुत सशक्त महसूस करेंगे। तैयारी का सबसे बेहतरीन तरीका यही होता है। अपने इस दोस्त को विदा दें, मिलता हूं मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।